Welcome to science Masti. Science Masti के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज हम लोग बिना किसी देरी के हुए बात करते हैं heart beat के बारे में समझना है। और चूँकि आपने बात कर लिया था, डबल सर्कुलेशन को समझे थे हम लोगों ने, बड़ा ही ज़बरदस्त तरीके से उस चीज़ को समझा था। दूसरा चीज़ अब बात यहाँ पर आ जाती है हम लोगों के लिए कि ये चीज़ तो हमने समझ लिया कि हाँ क्या चीज़ सब डबल सर्कुलेशन है। अब बात आती है कि क्या इसका कोई प्रभाव तो पड़ता होगा। जैसे देखो आ, हम लोग को जब भी कोई चीज़ पावर लगा कर बिगने के लिए कहते हैं तो हम लोग कैसे ऐसे कर कर पूरा मतलब पूरा मुंह मुँह खींच लेते हैं, इसी को कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट करना। ऐसे कर कर जो करते हैं पूरा पावर के साथ बिगना, इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट। तो हम लोग उस समय क्या करते हैं, अपने बॉडी को कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ऐसा ही काम कुछ ब्लड ब्लड को सर्कुलेट करना होता है। चूँकि ब्लड जो होता है सर्कुलेट होता है, वो क्या होता सर्कुलेट होता है, ब्लड जो होता है वो आपको बहुत, तो ये चीज़ होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, पूरे अपने काबू के साथ सारे काम को जब करते हैं तो वो कॉन्ट्रैक्ट करना होता है। और आपको याद है कि हार्ट का काम भी क्या रहता है, हार्ट का जो काम भी है वो हार्ट का काम है पंप अप करने का था, तो उसका भी काम क्या है, पावर लगाने का। तो हार्ट क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। हार्ट एक बार क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। और जब वो पूरे पावर के साथ लगा देता है तो हम लोग कहते हैं करके करके एक बार आ जाते हैं, ऐसे चले आते हैं। तो ये काम हो गया रिलैक्स होने का। तो एक काम था कॉन्ट्रैक्ट होने का, दूसरा काम आ गया रिलैक्स होने का। तो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होने पर हमारे बॉडी में क्या है, कुछ ना तो कुछ अंतर होता है। करो ऐसे करो तो देखो तुम्हारा ये ये जरूर वाइब्रेट करता है। तो ऐसा ही कुछ काम हार्ट के साथ होता है कि हार्ट एक बार क्या करता है, वेन्स में ब्लड को क्या करता है, पंप अप करता है और एक बार ब्लड को लेता है। तो जब लेता है तो उसको रिलैक्स होकर ले लेता है, और जब पंप अप करता है तो उसको प्रेशर के साथ पंप अप करता है। अब प्रेशर के साथ पंप अप करता है तो ये चीज़ हम लोग को समझ में आएगा। तो इसके कारण क्या होता है कि एक कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन के कारण वाइब्रेशन उत्पन्न होता है, जिसको हम लोग कहते हैं, वाइब्रेशन को कहते हैं हम लोग क्या चीज़, heart beat कहते हैं। क्या कहते हैं, heart beat कहते हैं। अब आर्टरीज में आर्टरीज में आर्टरीज में ये देखो, ये जो नस दिखाई दे रहा है, ये ये जो तना हुआ क्षेत्र है, ये आर्टरीज है। इसमें अगर अगर हम लोग हवा पंप करें कोई भी चीज़, तो इसमें कुछ ना तो कुछ वाइब्रेशन तो हमको लगेगा कि हाँ कुछ जा रहा है, कुछ कुछ जा रहा है। तो ये ये जो होता है इसके साथ वो कहते हैं pulse कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, pulse करते हैं। इसके बाद आता है कि आर्टरीज के अंतर्गत ब्लड को क्या है, हाई प्रेशर के साथ भरा जाता है। तो ब्लड के अंतर्गत भी blood pressure होता है, हाई blood pressure और हाई blood pressure और उसी प्रकार लो blood pressure. तो मेरे आज आप लोग के तीन क्वेश्चन मेरे से आ गए कि सर heart beat क्या होता है, heart beat के बाद क्या चीज़ होता है, blood pressure क्या चीज़ होता है, इम्पल्सेज क्या चीज़ होता है, पल्सेज क्या चीज़ होता है। चलिए ये पहले तीन फिगर आपको जो मैंने दिखाया है, ये फिगर कोई दूसरा चीज़ नहीं है, ये फिगर इसलिए लाया गया है कि आप इससे समझें कि वही जो डबल सर्कुलेशन वाला बात हमने आपको बताया था, ये वही चीज़ है कि किसमें वन चैम्बर्ड हार्ट होता है, किसमें फोर चैम्बर्ड होता है, तो ये चीज़ का यह फिगर है। दूसरा फिगर देखिए, यहाँ पर आ गया heart beat को महसूस करना है। तो heart beat को महसूस करना है तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, अपना हाथ रखते हैं यहाँ पर। यहाँ पर जब हाथ हम लोग अपना रखेंगे तो हम लोग को, जैसे ही मैं बोलता हूँ तो मुझे आवाज़ की अनुभूति हो रही है, वैसे ही आप लोग को भी सुनाई देगा। और इसको नापने के लिए डॉक्टर साहिबा क्या रखती है या साहब क्या रखते हैं, एस्फेग्नो मैनोमीटर रखते हैं। डॉक्टर साहब या डॉक्टर साहिबा स्फेग्नो मैनोमीटर रखते हैं। क्या रखते हैं वो, स्फेग्नो मैनोमीटर रखते हैं। तो ऐसे करके यहाँ पर रखते हैं और उससे पता चल जाता है कि हाँ इसको क्या हुआ है, नहीं हुआ है। चलिए अब अब हम लोग बात आगे, आगे अगला फिगर का करते हैं। अगला फिगर है ये देखिए, इसको क्या करना है, जब भी इम्पल्सेज को महसूस करना है तो आप अपना इंडेक्स फिंगर, और यहाँ दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर को ऐसे हाथ को, हाथ को थोड़ा सा ऐसे कर दे और ऐसे रखकर और थोड़ा देर के शांति में, जहाँ फैन ना चलता हो ना कुछ भी चलता हो, रख के देखें, आपको कुछ ना तो कुछ वेव्स की महसूस होगी, वेव्स महसूस होगा। वो जो वेव महसूस होता है वह वेव कहलाता है आपका इम्पल्स कहलाता है, pulse कहलाता है। वो क्या कहलाता है, pulse कहलाता है। चलिए अब अगला देखते हैं। अगला यहाँ पे देखिए, ये आप लोग को याद होगा, सबको आप लोग इसको जानते होंगे, इससे भली भांति परिचित है। ये, आ, ये जो, आ, इसको कहते हैं एस्फ्रेग्नोमैनोमीटर, और जो भी गांव में इसको रख लिया वो हो जाता है डॉक्टर, झोला छापी, लेकिन वो डॉक्टर जरूर हो जाता है। एस्फेग्नोमैनोमीटर है। अब इसमें खाली करना क्या है, कुछ नहीं करना था। आदमी का ये जो ये जो यह जो है इस पर लगा दो, और चूँकि इसमें मशीन सेट रहता है तो यह कितने blood pressure के साथ हार्ट उसको पंप अप कर रहा है ब्लड को आर्टरीज में, यह चीज़ ये काउंट कर लेता है और आपको बता देगा। इसको सिर्फ पढ़ना भी बहुत इजी है। मिलीमीटर ऑफ जो एच जी होता है, पारा, जिसके बारे में पढ़े होंगे, मरकरी, मरकरी का जो आ, मिलीमीटर होता है वो उसमें इसको मापा जाता है। अगर ये इस तो ये दो तरह के होते हैं, एक होता है सिस्टोल, एक होता है डिस्टोल, एक होता है सिस्टोल और एक होता है डिस्टोल। अब सिस्टोल क्या है, डिस्टोल क्या है, इसके बारे में आगे हम पूरे डिटेल के साथ पढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए डॉक्टर साहब कर रहे हैं भी वही चीज़।
ये लिम्फ, ये आपका आ गया लिम्फ नोड्स के बारे में, लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में बताया गया है कि लिम्फ हमारे शरीर के अंतर्गत ये ऐसे ही रहता है। और लिम्फ का काम क्या होता है वो आप लोग जानते हैं कि इसका भी काम है ट्रांसपोर्टेशन का। तो ट्रांसपोर्टेशन का एक जो काम था वो, वो हम लोग देखे थे किसका था, हार्ट का था, ब्लड का था। तो ब्लड के बारे में भी पढ़ेंगे हम लोग, अभी ही पढ़ेंगे, अ, अगले क्लास में पढ़ेंगे इसके बारे में। चलिए अब बिना देरी के हुए नोट के साथ, तो पहले मैं एक ओवरव्यू तैयार करता हूँ जिससे कि हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि हम लोग को पढ़ना क्या है। तो हम लोग के सामने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ गया कि heart beat क्या है, क्वेश्चन नंबर। तो एक चीज़ तो हमको heart beat समझना है, दूसरा इम्पल्स समझना है, तीसरा लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में पढ़ना है। तो हम लोग क्या करते हैं, इन्हीं सारे टॉपिक्सों को क्लियर करने के लिए अपने पीडीएफ नोट से पढ़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि पीडीएफ नोट बहुत ज़रूरी है पढ़ना। और पीडीएफ नोट को जैसा कि आप जानते हैं कि पीडीएफ नोट आप लोगों के लिए तैयार किया जाता है, आप उसे नोट बना सकते हो उससे, और ऐसा नोट आपको जल्दी कहीं नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा इस पर। चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं शुरू से heart beat. The heart pumps blood into our arteries by contracting. When the heart contracts, it becomes smaller in size. It becomes smaller in size, size and pushes the blood into main artery with a great force. कहने का मतलब क्या चीज़ हुआ कि जब हार्ट पंप्स करता है ब्लड को आर्टरीज में, तो क्या होता है, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। हार्ट क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, जिसके बारे में मैंने बताया था, ऐसे हो जाएगा। और इससे क्या होगा कि हार्ट की साइज छोटा हो जाता है और यह आर्टरीज में जो ब्लड होता है उसको भ-, उसको वेरी ग्रेट फोर्स के साथ, अ, क्या करता है, पास कराता है। वेरी ग्रेट फोर्स, बहुत तेज ग्रेट फोर्स के साथ उसमें पंप अप करता है ब्लड को। The then the then the arteries relax, और इसको करने के बाद आर्टरी फिर क्या होता है, रिलैक्स हो जाता है back to its original size, और चला आता है अपने ओरिजिनल साइज में। And gets fill up with blood from pulmonary vein. और इसके बाद क्या होता है कि ब्लड के ब्लड से फिर, अ, भेल, अ, थे, ब्लड से फिल क्या हो जाता है, फुल अप हो जाता है पल्मोनरी वेन। और देखो अब तुम पूछोगे पल्मोनरी वेन क्या है, कैसे फिल अप होता है और कैसे कॉन्ट्रैक्ट होता है, कैसे रिलैक्स होता है, तो ये तो तुम्हारी बेईमानी है हमारे साथ, क्योंकि इस सब का वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा, कराया जा चुका है। अगर आप अब भी यही चीज़ कहिएगा तो, तो ये बेईमानी है आपका हम लोग के साथ। तो कृपया करके वो वीडियो ज़रूर देख लें, उन सारे वीडियो को आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ हूँ चैनल का लिंक, चैनल पर जाकर आप उसे, अ, उसको पढ़ सकते हैं। अब आती है बात, ये चीज़ तो ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होता है। One complete contract and relaxation of the heart is called, is called Is called a heart beat. अब यही जो एक कंप्लीट, कंप्लीट, अ, कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन है, इसे ही हार्ट बीट कहते हैं। अभी भी धड़क रहा है ये, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं इसको। The heart, heart usually beats about, about 70 to 72 times in a, about 70 to 72 times in a, in a minute. एक मिनट में 70 से 72 टाइम्स हार्ट बीट हम लोग का क्या होता है, धड़कता है। व्हेन वी आर रेस्टिंग, जब हम लोग रेस्ट करते रहते हैं। लेकिन जब एक्सरसाइज करेंगे तो ये ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है वो तगड़ा हो जाता है, मतलब ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इसका हार्ट बीट बढ़ सकता है। The heart beat can be, can be counted usually by counting the pulse. और इसको क्या कर सकते हैं, pulse को अति यूजुअली आप लोग काउंट कर, यूजुअली काउंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप के बारे में आप लोग जानते होंगे, बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, जो कि डॉक्टर साहब के पास होता है। Magnifies the sound of heart beat, वो मैग्नीफाइज करता है sound of heart beat so that they can heard easily. इस कारण वो उसको हर्ड कर सकता है इजीली, इजीली, और इससे हम लोग क्या करते हैं, हार्ट बीट को महसूस कर लेते हैं। तो डॉक्टर साहब जब आते हैं तो हार्ट बीट पहले चेक इसीलिए करते हैं, क्योंकि हार्ट अगर थोड़ा भी काम खराब तरीके से कर रहा है तो उसका, उसका कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन से पता चल जाएगा, चूँकि ब्लड ही सब चीज़ को ट्रांसपोर्ट करता है, तो ब्लड में ही किसी प्रकार की प्रॉब्लम होगी तो वो डॉक्टर को जैसे ही पता चल जाएगा तो उसका दवा देकर वो उसको ठीक कर देगा। अब आता है pulse. Every time the heart beats blood is force into arteries. हमेशा जब हार्ट बीट होता है तो ब्लड क्या होता है, फोर्स होता है इनटू आर्टरीज में, आर्टरीज में भेज दिया जाता है ब्लड को। This blood makes the arteries expand a little. अब यह जो होता है आर्टरीज को एक्सपेंड करता है, फुलाता है थोड़ा सा। The expansion of the arteries इस time the blood force into it called pulse. और यही जो एक्सपेंशन होता है, एक्सपेंशन होता है, इससे ही कहा जाता है क्या चीज़, इस एक्सपेंशन को कहा जाता है आपको, इसी एक्सपेंशन को कहा जाता है, है आ, क्या कहा जाता है इसको, pulse कहा जाता है। जो ये जो एक्सपेंशन होता है जिससे कि ब्लड आर्टरीज में फोर्स्ड होता है हार्ट के द्वारा, तो इससे क्या होता है, एक्सपेंशन होता है। इसी एक्सपेंशन को ही कहा जाता है, ह-, कहा जाता है pulse. चलिए, the pulse rate is same as the rate of heart beat, क्योंकि चूँकि जितना कॉन्ट्रैक्शन होगा रिलैक्सेशन होगा उसी हिसाब से हार्ट बीट भी क्या, अ, जो आर्टरीज का भी एक्सपेंड होगा और, अ, पचकेगा, एक्सपेंड होगा और पचकेगा, एक्सपेंड होगा मतलब एक्सपेंड का मतलब फूलना और पचकना। The pulse is traditionally taken over the wrist. Pulse जो होता है ट्रेडिशनल मतलब पारंपरिक तौर पर हमेशा ही रिस्ट पर, रिस्ट पर लिया जाता है, taken above the wrist.
द आप कहता है the pulse can be felt with finger placed, placed gently on arteries at the wrist. इसको आप लोग, अ, जैसे ही आर्टरीज के ऊपर प्लेस्ड कीजिएगा अपना उंगली को, तो आप इसको अच्छे तरीके से तो आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। We place the first two finger, हम लोग पहले दो फिंगर्स को, फिंगर्स को index finger and middle finger होना चाहिए, तो मिडिल फिंगर ही हो गया, इंडेक्स फिंगर हो गया, middle finger index finger, finger of our right hand, अपने राइट हैंड का on the inner side of our left wrist, अपने लेफ्ट रिस्ट का जो इनर साइड हो, अंदर वाला साइड हो, उस पर जब आप अपना मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर को डालिएगा, प्रेस इट जेंटली, इसे थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा। क्या करना है, थोड़ा सा प्रेस करना। We will feel some waves, waves touching our fingers. और इसके लिए क्या जरूरी है, एकदम शांत जगह चाहिए इस प्रयोग के लिए, कि जब आप उसको रखिएगा तो आप कुछ वेव्स को फील कीजिएगा। We count the number of such waves, हम लोग वैसे वेव्स को काउंट करेंगे। जब हम लोग वेव्स को काउंट कर लेंगे in 1 minute by using a by using a watch, this will give us pulse rate. और एक मिनट का समय हम लोग टाइमर लगा लेंगे और pulse को गिन सकते हैं आराम से कि कितना हो रहा है। लेकिन ये हम लोगों से बड़ा मुश्किल है करना, तो इसलिए जनरली हम लोग ऐसा करते हैं कि हाँ उसको देखते हैं pulse को, pulse पर से दे, pulse को जांच करते हैं, तो pulse को आसानी से जांच कर सकते हैं, ये भी चीज़ है। लेकिन इसके लिए क्या चाहिए, शांत जगह चाहिए। अब आता है blood pressure. देखो heart beat को जाना तो तुम स्टेथोस्कोप ले लो, और अब blood pressure को जाना तो स्फिग्मोमैनोमीटर ले लो, जो वो बाह में पट्टी की तरह होता है, पट्टा की तरह, पीछे फिगर में मैंने दिखाया था, देखना उसको बहुत अच्छे तरीके से। Blood pressure, the pressure at which blood is pumped around the body by the heart is called blood pressure. ऐसा प्रेशर जिससे कि ब्लड जो होता है हमारे बॉडी में पंप्ड किया जाता है हार्ट के द्वारा, वो क्या कहलाएगा, blood pressure कहलाएगा। The blood pressure of a person always expressed in the form of two values, values called systolic pressure and diastolic pressure. तो हमेशा ही यह दो तरीके से, दो तरीके से हमारे शरीर के अंतर्गत पंप्ड किया जाता है। जो blood pressure होता है, प्रेशर होता है दो तरह के होता है, सिस्टोलिक, डिस्टोलिक। क्या क्या, systolic, diastolic. The phase of the heart beat when the heart contracts and pumps the blood into arteries is called systole. ऐसा फेज जिसमें कि heart beat, the phase of the heart beat, heart beat का वैसा फेज जिसमें हार्ट कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें हार्ट क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है और ग्रेट फोर्स के साथ ब्लड को आर्टरीज में सेंड करता है, तो ये कहलाएगा सिस्टोल। याद कर लो कि ग्रेट फोर्स के साथ जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तो सिस्टोल और रिलैक्स होगा तो डिस्टोल। तो कॉन्ट्रैक्ट जिस समय होगा तो उस समय blood pressure क्या रहेगा, हाई रहेगा, बहुत ज़्यादा blood pressure रहेगा। और जब रिलैक्स करेगा तो blood pressure कैसा रहेगा, कम रहेगा।
And the phase of heartbeat when heart relax or expand and allows the chambers to fill with blood is called diastole. और जब रिलैक्स करता है, रिलैक्स करता है और अलाउज करता है सारे दोनों चैम्बर्स को कि भाई आए आप फिलअप होइए ब्लड के साथ, और फिर उसको आगे जाकर क्या किया जाता है, पंप अप किया जाता है। तो पंप अप करने वाला कहला गया, अ, पंप अप करने वाला कहला गया सिस्टोल, और जिसमें रिलैक्स हो रहा है वो कहला है diastole. The maximum pressure at which the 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 maximum pressure at which the blood leaves the heart through the main artery aorta during contraction phase is called systolic pressure. ऐसा प्रेशर जिसके द्वारा ब्लड जो होता है हार्ट को छोड़कर कर आर्टरीज में आ जाता है, किसके द्वारा, मेन अरोटा में आ जाता है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारा कहलाता है आपको, आपको सिस्टोलिक प्रेशर। और the high pressure in the main artery maintain a steady flow of blood, blood in the at the arteries toward the capillaries. और जो हाई प्रेशर होता, होता है इसमें आर्टरी क्या करता है, आर्टरीज ये चीज़, आर्टरीज मेंटेन करता है कि जो ब्लड हो वो आसानी से फ्लो कर सके कैपिलरीज के थ्रू, कैपिलरीज को। The main, the maximum pressure in, in the arteries during the relaxation phase of heart is called diastolic pressure. The minimum है, अब इसमें मिनिमम प्रेशर लगता है जिससे कि आर्टरीज से, आर्टरीज से हार्ट में, फिर मतलब देखो हार्ट से आर्टरीज में गया तो हाई प्रेशर लगा और वो कहला गया, अ, सिस्टोलिक प्रेशर, और जब आर्टरी से फिर हार्ट में आएगा तो कम प्रेशर लगा तो ये कहलाएगा डिस्टोलिक प्रेशर। ऐसे भी तुम जानते हो कि मोटा जगह से पतले जगह में जाने में ज़्यादा प्रेशर लगता है और पतला जगह से मोटा में आने में कम जगह लग, कम प्रेशर लगता है, ठीक है। The value of diastolic pressure, pressure is always lower than the, the systolic pressure. तो डिस्टोलिक प्रेशर का वैल्यू हमेशा ही लोअर होना चाहिए किससे, सिस्टोलिक प्रेशर से, ठीक है। The blood pressure of a person is expressed in term of millimetre of mercury which is written as millimetre of H G. The normal blood pressure values are जो होता है एम एम एच जी, मतलब millimetre of H G, millimetre of mercury में मापा जाता है। और हमेशा ये चीज़ याद रखना कि सिस्टोलिक प्रेशर हमेशा ही बड़ा होना चाहिए डिस्टोलिक प्रेशर से। तो सामान्य जो है जिस पर कि तुम्हारे बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, सिस्टोलिक प्रेशर तो 120 मिलीमीटर होना चाहिए और डिस्टोलिक प्रेशर 80 होना चाहिए। तो this is usually written as एक सौ बीस बाई एक सौ बीस बाई अस्सी। अब अगर मानो कि एक सौ चालीस बाई अस्सी है तो इसका मतलब क्या है कि हाई blood pressure है। और हाई blood pressure के कंडीशन में आदमी बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाता है, कभी-कभी बेचैन होने लगता है। और जब लो प्रेशर, प्रेशर होगा, मतलब कम प्रेशर, कम प्रेशर होगा तो कम ब्लड तुम्हारे शरीर के अंतर्गत जा रहा है, और कम ब्लड जाएगा तो तुम क्या होगा, सुस्त लगना, ओह हमसे कोई काम नहीं हो रहा, ऐसा फील करोगे। मतलब कैसा फील करोगे, सुस्त सा फील कर रहे हो तो तुम्हारे अंतर्गत लो प्रेशर है। The blood pressure values from, from person to person and from time to time. Blood pressure जो होता है समय, समय, समय बदलने के साथ ही वैरी भी करता है और पर्सन से पर्सन में, में पर्सन टू पर्सन में क्या करता है, अ, अलग भी होता है। High blood pressure is called hypertension. High blood pressure जो होता है वो हाइपरटेंशन कहलाता है। हाई blood pressure क्या कहलाता है, hypertension. High blood pressure is caused by the, the, the constriction narrowing of very small arteries called which result in. अब देखो कहने का मतलब कि हाई blood pressure का कारण कब हो सकता है कि आपका जो, अ, आर्टरीज होता है वो अगर मानो कि बहुत पतला हो गया, कभी-कभी किसी में होता है कि कुछ खाने की प्रॉब्लम से या न्यूट्रिएंट्स की कमी से हमारा आर्टरीज पतला रह जाता है, मोटा नहीं हो पाता है। तो उसमें क्या होगा, जब ये हाई blood pressure की उपस्थिति होगा, रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा, तो रेसिस्टेंस जैसे ही ज़्यादा होगा तो प्रेशर क्या होगा, अधिक होगा। आपको याद है कि force applied on per unit area, तो एरिया जितना ज़्यादा तो उसमें क्या होगा, प्रेशर उतना कम लगेगा, एरिया जितना कम प्रेशर उतना ज़्यादा लगेगा। तो ऐसे कंडीशन में, ऐसा जो कंडीशन होगा उसमें क्या होता है, आपको, आपको प्रेशर क्या हो जाएगा, हाई blood pressure हो जाएगा। और हो सकता है कि आर्टरीज फट जाए, इंटरनल ब्लीडिंग हो, जो कभी-कभी सुनते हैं कि किसी को इंटरनल ब्लीडिंग हुआ तो उसका कारण यही होता है। Blood pressure is measured by using an instrument called sphygmomanometer. तो किससे, स्फिग्मोमैनोमीटर से। होप आपको ये चीज़ समझ में आया हो कि क्या चीज़ है, आ, क्या चीज़ है आपको blood pressure क्या है, सिस्टोलिक प्रेशर क्या है, डिस्टोलिक प्रेशर क्या है। आ, रियल मतलब सामान्य कितना होना चाहिए, एक सौ बीस बाई अस्सी होना चाहिए, एक सौ बीस सिस्टोलिक प्रेशर, अस्सी डिस्टोलिक प्रेशर होना चाहिए, एक सौ बीस सिस्टोलिक प्रेशर, अस्सी डिस्टोलिक प्रेशर होना चाहिए। चलिए होप करते हैं कि आपको ये चीज़ समझ में आया हो। एक दो बार पीडीएफ पढ़िएगा, पीडीएफ भी बहुत ईजी में लिखा है और मैंने समझाने की भी कोशिश बहुत अच्छे से किया है। देखो दिक्कत किसी को नहीं ले, मैंने वादा किया है तो वादा पूरा ही करूँगा। आपको टेस्ट देना है, टेस्ट इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे आगे जाकर, तो आपको टेस्ट देने में डरना नहीं है। सप्ताह में सातों दिन टेस्ट चल रहा है। टेस्ट इसलिए ज़रूरी है कि अगर मानो दस दस क्वेश्चन हो रहा है तो सत्तर क्वेश्चन आपके बैंक में आ गया। अब क्वेश्चन में कितना, कितना जान रही है ये जरूरी है ना। चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग को समझ में आए।